जय हिंद जय भारत दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही बारीकी से बताने वाला हूँ वो क्या है, वो आप इस वीडियो में देख सकते हैं। लिखा क्या हुआ है, परिवर्तन, और साथ ही बात करूंगा उत्क्रमणीय परिवर्तन, और इसके बाद हम बात करेंगे अनुत्क्रमणीय परिवर्तन। ये सब आखिर हैं क्या, तो आज के इस वीडियो में आपको क्लियर हो जाएगा। अगर आपको ये पहले से पता होगा ना तो आप इस वीडियो के नीचे लिख कर जा सकते हैं। अगर मेरी दी हुई जानकारी अगर आपको समझ ना आएगी तो आप वीडियो के नीचे कुछ भी लिख देना, ओके। और हाँ, यहाँ पर ये कमज़ोर भाइयों के लिए है, ठीक है। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। और गाइस स्वागत है आप सभी का हमारे इस प्लेटफॉर्म sciencemahal पर। तो आइए दोस्तों बहुत ही बारीकी से समझते हैं कि आखिर ये परिवर्तन होता क्या है, और इसके बाद उत्क्रमणीय परिवर्तन, और साथ ही हम बात करेंगे अनुत्क्रमणीय परिवर्तन, ओके। तो देखते रहिए और आगे आपको क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर सीखने को मिलता है। तो बहुत ही आसानी से देखेंगे तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा परिवर्तन, जिसका इंग्लिश क्या होता है, हमारा चेंज यहाँ पर होता है, ठीक है। और साथ ही यहाँ पर मैंने यार परिभाषा में लिख क्या रखा है, आप यहाँ पर देखिए। अगर आप बहुत ही आसानी से देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि कोई भी पदार्थ, जी हाँ, दुनिया के आप कोई भी पदार्थ ले लीजिए, कोई भी पदार्थ को बदल जाना आपको परिवर्तन कहलाता है। आप यहाँ पर ऐसे भी समझ सकते हैं चेंज यानी बदल जाना। जैसे आप ऐसे समझोगे, आपने कभी सोचा है कि एक मिट्टी, यहाँ पर मैंने उदाहरण ले रखा है, आप यहाँ पर समझ पाएंगे। तो उदाहरण में लिखा क्या हुआ है कि आप देखिए, तो उदाहरण में लिखा हुआ है कि चावल का पकना। आप सबको पता है कि चावल हमारा किस तरह से होता है, और जैसे ही वो आग के द्वारा पकता है तो वो किस तरह का हो जाता है, यानी चावल का पकना यानी भात की तरह हो जाना, और गेहूं से आटा बन जाना, आप इस प्रकार समझ पाएंगे। तो ये सब क्या है, देखिए गेहूं क्या था, एक ठोस था और हम यह मजबूत ठोस था, लेकिन जैसे ही आटा हुआ तो यह क्या हो गया, कोमल हो गया। यहाँ पर यह आपको पदार्थ यहाँ पर हो गया। तो गेहूं से आटा बन जाना ये आपको परिवर्तन होता है, यानी बदल जाना। देखिए गेहूं किस तरह से था और आटा किस तरह से हो जाता है। और ऐसे भी आप समझेंगे तो आटा से रोटी बन जाना, जिस तरह आटा क्या होता है, बहुत ही छोटे-छोटे कण होते हैं, लेकिन आप रोटी में देखेंगे तो क्या बहुत अलग हो जाते हैं। तो इस प्रकार से आप समझ पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो लकड़ी का जलना, आप यहाँ पर इजीली देखिए तो लकड़ी का भी जलना, लकड़ी किस तरह से होता है और जलने के बाद वो किस तरह से हो जाता है। तो छोटी सी बात आप बहुत ही बारीकी से और बहुत ही इजी वे में आप समझ गए होंगे। और आगे जो हमारा आ जाता है वो आ जाता है छोटा से बड़ा होना। जी हाँ, आप छोटे हैं, आप छोटे हैं और कुछ दिन बाद बड़े हो जाइएगा, हो जाइएगा ना, तो यह क्या है, एक तरह से परिवर्तन ही है। आप ऐसे समझिए मिट्टी से ईंट बनाना, यह आपको क्या है, परिवर्तन ही है। तो ये छोटी-छोटी बातें हैं जो आपको यहाँ पर ख्याल रखना होगा। और साथ ही ऐसे समझेंगे तो घर किस तरह से होता है, छोटा होता है तो छोटा धीरे-धीरे बड़ा हो जाता है घर, तो ये भी आपको क्या है, परिवर्तन है। तो परिवर्तन आपसे अगर पूछ दिया जाए तो बस आपको यहाँ पर ख्याल क्या रखना है कि किसी भी चीज़ को बदल जाना, ठीक है। तो ये आपको परिवर्तन बहुत ही आसानी से आ गई होगी। तो अब हम समझते हैं परिवर्तन के कुछ प्रकार हैं। ओके, तो अगर आपको ये समझ आ गई हो तो आप इसको लिखने का प्रयास कीजिए। ओके, और अब हम समझते हैं परिवर्तन के प्रकार। तो हमारा जो पहला प्रकार आ जाता है वो क्या है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आप आसानी से देखेंगे तो आपको दिख रहा होगा उत्क्रमणीय परिवर्तन, जिसे अगर हम इंग्लिश में कहें तो रिवर्सिबल चेंज यहाँ पर होता है। तो ये आखिर है क्या? तो आपको तो परिवर्तन पता है, यहाँ पर पता है ना, परिवर्तन आपको पता है। अब समझना है उत्क्रमणीय परिवर्तन ये आखिर होता क्या है। तो अगर आप परिभाषा को देखेंगे ना तो आप एक ही बार में समझ पाएंगे। तो यहाँ पर आप परिभाषा देखिएगा तो आपको दिख रहा होगा, क्या दिख रहा है आप यहाँ पर बताइए कि क्या आपको दिख रहा है। तो यहाँ पर आप आसानी से देखिएगा ना तो आपको दिख रहा होगा कि किसी भी पदार्थ को, कोई भी पदार्थ लीजिए लीजिए किसी भी पदार्थ को अपने मूल अवस्था में आ जाना उत्क्रमणीय परिवर्तन यहाँ पर कहलाता है। यानी कोई भी पदार्थ है वो जिस तरह बदला और कुछ देर के बाद वो फिर से फिर वही रूप में वो आ जाए तो वो आपको क्या कहलाता है, ये उत्क्रमणीय परिवर्तन, यानी वो मूल अवस्था में आ जाता है। तो अगर आप इसका एग्जाम्पल देखना चाहते हैं तो आप इजीली यहाँ पर देख पाएंगे। तो यहाँ पर एग्जाम्पल में दिख क्या रहा है आपको, ये उदाहरण में लिखा हुआ है कि गीले कपड़े का सूखना। गाइज हमारा जो गीला कपड़ा होता है वो कुछ देर के बाद क्या हो जाता है, सूख जाता है। तो ये आपको क्या है, ये आपको क्या है, आपको रिवर्सिबल यहाँ पर चेंजिंग है। बस आप समझिए कि दोबारा उसी रूप में ये आ सकता है, यानी मूल अवस्था में आ जाना ही आपको क्या कहलाता है, उत्क्रमणीय परिवर्तन कहलाता है। तो यहाँ पर गीला कपड़ा जो होता है वो सूख जाता है, तो ये क्या है, आपको उत्क्रमणीय परिवर्तन का उदाहरण है। और साथ ही लोहा का पिघलना, मानते हैं एक कोई हम औजार बनाते हैं, तो औजार बनाते हैं तो हर एक प्रकार के औजार बनाते हैं, तो लोहा किस तरह से होता है और उसको औजार बनाते हैं तो वो किस प्रकार से हो जाता है, आप सब ऐसे भी समझ पाएंगे। तो ये क्या है, उत्क्रमणीय परिवर्तन है, यानी लोहा से हम कोई भी चीज़ बना सकते हैं और वही बना हुआ चीज़ को हम फिर लोहा में बदल सकते हैं। ओके, और इसके बाद हमारा आ जाता है गुब्बारा का फूलना। गाइज हमारा गुब्बारा जब फुलाते हैं तो वो फूटना नहीं चाहिए, यानी गुब्बारा का फूलना आपको ये क्या है, उत्क्रमणीय परिवर्तन का उदाहरण है। ओके, गुब्बारा फूटना नहीं चाहिए, गुब्बारा को फुलाइए और उस तरह हवा को बाहर निकाल दीजिए, तो ये आपको क्या है, उत्क्रमणीय परिवर्तन का उदाहरण है। और इसके बाद हमारा आ जाता है बर्फ का पिघलना।
ठीक है, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो हमारा आ जाता क्या है, बर्फ़ का पिघलना, और साथ ही हमारा आ जाता है कागज़ का मोड़ना। गाइस कागज़ को आप किसी तरह मोड़ दीजिए और सीधा आप कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप देख पाएंगे उदाहरण हमारा उत्क्रमणीय परिवर्तन का। तो ये छोटी सी बात आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी। और इसके बाद हमारा आ जाता है पानी से भाप बनना। ठीक है, तो ये छोटी छोटी सी बात आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी। तो अब हम समझते हैं, ये आपको अगर आ गया ना उत्क्रमणीय परिवर्तन अगर आपको आ गया तो इसको लिख लीजिए। और इसके बाद हम समझते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं अनुत्क्रमणीय परिवर्तन। अगर आपको उत्क्रमणीय परिवर्तन अगर बहुत ही आसानी से आ गया हो तो बस इसका उल्टा ही है और कुछ नहीं है इसमें, बस इसका उल्टा ही है, आप यहाँ पर देख पाएंगे। तो यहाँ पर आप देखिएगा तो बहुत ही आसानी से आपको दिख रहा होगा अनुत्क्रमणीय परिवर्तन, जिसे हम यहाँ पर देखेंगे तो आपको क्या दिख रहा है, अनुत्क्रमणीय परिवर्तन, जिसे अगर हम इंग्लिश में कहें तो इरिवर्सिबल चेंज यहाँ पर होता है। यानी इसका आप अगर आपको उत्क्रमणीय परिवर्तन आसानी से आ गया हो तो बस इसका उल्टा ही है और कुछ नहीं है। तो यहाँ पर आप परिभाषा देखेंगे तो आपको यहाँ पर इजीली मिल जाएगा कि किसी भी पदार्थ को अपने मूल अवस्था में नहीं लाया जा सकता हो। तो गाइज वैसे परिवर्तन आपको क्या कहलाते हैं, अनुत्क्रमणीय परिवर्तन आपको कहलाते हैं। तो आप यहाँ पर इजीली आप समझ पाएंगे उदाहरण से। तो अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो लिख लीजिए और यहाँ पर उदाहरण से आप समझने का प्रयास कीजिए। तो यहाँ पर उदाहरण क्या है, गुब्बारा का फूट जाना। गाइज अगर आपको गुब्बारा फूट जाता है तो क्या फिर से गुब्बारा वहाँ पर प्राप्त हो जाएगा? नहीं प्राप्त होगा। और साथ ही यहाँ पर है चावल से भात बनना। जी गाइज चावल होता है किस तरह से, देखिए चावल हमारा होता है अलग और जैसे ही भात बनता है तो वो अलग हो जाता है। तो इस प्रकार के देखिए, हालांकि हम चावल को दोबारा ला सकते हैं बदल कर, मतलब जैसे हमारा चावल होता है, चावल को भात बना सकते हैं और भात से हम उसे धूप में रखकर फिर वही अवस्था में ला सकते हैं। तो ये जो आपका उदाहरण है ना, ये आपको क्या है, उत्क्रमणीय परिवर्तन का उदाहरण है। तो ये आपको ख्याल रखनी है, ओके। और इसके बाद हमारा आ जाता है दाल से दाल बन जाना। तो दाल है तो दाल बन गया, तो ये आपको क्या है, अनुत्क्रमणीय परिवर्तन का उदाहरण है। तो आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि आटा से रोटी बन जाना, यानी आटा से रोटी बन गया, यानी रोटी से फिर आटा हम बना सकते हैं, नहीं बना सकते हैं, ओके। और इसके बाद हमारा आ जाता है आलू का चिरना। जैसे अगर हम आलू को चिर डालते हैं तो क्या चिरा हुआ आलू फिर आलू बना सकते हैं? नहीं बना सकते हैं। और इसके बाद हमारा आ जाता है गाय के गोबर से बायोगैस तैयार करना, यानी गाय के गोबर था और उसको हम बायोगैस तैयार कर लिए, तो क्या बायोगैस से हम फिर गोबर ला सकते हैं? नहीं ला सकते हैं। और इसके बाद हमारा आ जाता है कच्चे अंडे का उबलना, यानी कच्चा अंडा किस तरह से होता है और उबलने के बाद वो किस तरह का हो जाता है, ये आप समझ सकते हैं। तो क्या उबला हुआ अंडा कच्चा अंडा में बदला जा सकता है? नहीं बदला जा सकता है। तो इस प्रकार के परिवर्तन ना आपको कहलाते हैं उत्क्रमणीय परिवर्तन। और इसके बाद हमारा आ जाता है दूध से पनीर बन जाना, तो ये भी क्या है, ये आपको क्या है, अनुत्क्रमणीय परिवर्तन का उदाहरण है। तो यहाँ पर जितने भी मैंने बताया है वो क्या है, सब के सब अनुत्क्रमणीय परिवर्तन का उदाहरण है। लेकिन यहाँ पर चावल से भात बन जाना ये क्या है, उत्क्रमणीय परिवर्तन का उदाहरण है। तो ये छोटी सी बात आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना, और ऐसे ही हमारे वीडियो देखने के लिए आप हमारे इस चैनल को ना सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए तो मिलता है आपका भाई एक और नए दिन और नए वीडियो के साथ। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आ गई हो तो इस वीडियो के नीचे ज़रूर लिखिएगा, ठीक है। तो bye bye, take care, best of luck.